Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम शिवरात्रि या और किसी भी व्रत उपवास में खा सके वैसी फराली राजगिरे की भाखरी यानी कि राजगिरे के पराठे बनाएंगे। इस राजगिरे के पराठे को आप किसी भी फराली सब्ज़ी के साथ खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही हेल्दी होती है क्योंकि राजगिरे में बहुत ही कैल्शियम होता है, तो उपवास में तो आपको इसे ज़रूर खाना चाहिए। और मैंने चैनल पे सूरन आलू की और शकरकंद आलू की फराली सब्ज़ी कैसे बनानी है वो रेसिपी बताई है और उन दोनों रेसिपी के लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी ताकि आप देख सकें। इस राजगिरे के पराठे को बनाना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि जब हम उसे बेलते हैं तो कई बार वो टूट जाती है। तो आज मैं आपको परफेक्ट तरीके से राजगिरे के पराठे कैसे बनाने हैं वो सिखाऊंगी। इस तरीके से अगर आप ये पराठे बनाएंगे तो कभी ये बेलते वक्त या निकालते वक्त टूटेंगे नहीं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बाउल में हम सवा कप राजगिरे का आटा ऐड करेंगे। एक कप के ऊपर वन फोर्थ कप आटा है, ग्राम में 130 ग्राम है। अब इसमें हम आधा बड़ा चम्मच यानी कि हाफ टेबल स्पून घी ऐड करेंगे। इससे ज़्यादा घी हमें नहीं लेना है और अगर आप घी की जगह पे तेल ले रहे हो तो आपको एक बड़ा चम्मच तेल डालना है। आधा चम्मच अब इसमें हम सेंधा नमक डालेंगे। अब इसमें हम एक छोटी साइज़ का उबले हुए आलू का मावा ऐड करेंगे। ग्राम में ये 80 ग्राम है। आलू को उबाल कर उसके छिलके निकाल के मैंने उसे कद्दूकस कर लिया है। अब हम सारी चीज़ें मिक्स कर लेंगे। पहले आटा और आलू का मावा अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो बाद में कितना पानी डालना है वो हमें पता चल सके। और आलू का मावा आपको इसमें ज़रूर डालना है, उससे हमारे जो पराठे हैं वो सॉफ्ट बनेंगे, वरना ये बिस्किट के जैसे कड़क बनेंगे तो सब्ज़ी के साथ आप इसे ठीक से खा भी नहीं पाएंगे। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम मीडियम सॉफ्ट आटा गूंदेंगे। पानी मैंने रूम टेम्परेचर का ही लिया है, ठंडा या गर्म नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मीडियम सॉफ्ट आटा मैंने गूंद लिया है। अब आटे के ऊपर आधा चम्मच तेल डालेंगे और इसे हमें अच्छे से मसल लेना है। अच्छे से मसलेंगे तो पराठे में क्रैक्स कम आएगी जब हम उसे बेलेंगे तब। हमारा आटा जब अच्छे से गूंद जाए तो हम इसमें से मीडियम साइज़ की लोइयाँ तोड़ लेंगे। तो सारी लोइयाँ इसी तरह से मैं बनाकर रेडी कर लेती हूँ। सारी लोइयाँ मैंने रेडी कर ली है और इतने आटे में से मीडियम साइज़ की छः लोइयाँ बनके तैयार हुई है। अब हम पराठे बेल लेंगे। पराठे बेलने के लिए मैंने एक चकले के ऊपर प्लास्टिक पेपर गोल काट के रख दिया है। इस पेपर को हम ज्वार की रोटी बनाने में यूज़ करते हैं तो मैंने इसे अच्छे से धो लिया है और थोड़ा मैंने सूखा राजगिरे का आटा लिया है, उसमें हम लोई को लपेटेंगे और फिर राजगिरे का पराठा बेल लेंगे। मीडियम साइज़ का ही मैं पराठा बेलूँगी, एकदम ज़्यादा बड़े-बड़े पराठे हमें नहीं बेलने हैं। और पराठे को हम पूरा निकाल के नहीं घुमाएंगे, हमें पेपर को ही गोल घुमाते हुए इसे बेलना है। और वीडियो में आप देख सकते हैं कि साइड पे थोड़ी-थोड़ी क्रैक्स आई है। राजगिरे के पराठे में थोड़ी सी क्रैक्स आएगी ही क्योंकि वो जो आटा होता है वो हल्का दरदरा होता है, एकदम बारीक नहीं होता। तो जब थोड़ी क्रैक्स आए तो उसे हमें जब पराठे बेल जाए उसके बाद साइड से ठीक कर लेना है। साइड से उसे गोल घुमाते हुए ज्वाइंट कर लेंगे।
और अब हम बेलन की मदद से साइड से इसे थोड़ा थोड़ा बेल लेंगे और अब इसे हम तवे पर सेक लेंगे। ये हमारा राजगिरे का पराठा बन गया है। गैस पे मैंने एक नॉनस्टिक तवा गरम करने रख दिया था और जब तवा अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद ही हमें इसके ऊपर राजगिरे का पराठा डालना है और धीमी आंच पे इसे हल्के से ब्राउन स्पॉट आने तक सेकेंगे। जब एक साइड से पराठा हल्का हल्का सिक जाए तो उसे हम दूसरी तरफ घुमा लेंगे और दूसरी तरफ से इसे हमें मीडियम आंच पे सेकना है। थोड़ी देर बाद हम उसे उठा के देख लेंगे कि अच्छे से सिका है या नहीं, तो फिर से थोड़ी देर सेकेंगे। जब दूसरी तरफ भी पराठा अच्छे से सिक जाए तो हम इसके ऊपर और साइड पे आधा चम्मच तेल डाल के इसे कलछे से दबाते हुए दोनों तरफ पलटाते पलटाते मीडियम आंच पे सेक लेंगे। मीडियम आंच पे ही सेकेंगे ताकि ये कच्चा ना रहे। तेल अगर आपको कम लगे तो आप थोड़ा ज़्यादा तेल भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा तेल यूज़ नहीं कर रही हूँ। तो मैंने इसे धीमी आंच पे सेक लिया है। इसे एक प्लेट में रख देंगे और दूसरा पराठा भी तवे पे डाल के इसे भी धीमी आंच पे सेकेंगे। दोनों काम हमें साथ में करते रहना है। एक पराठा सिक रहा होता है तब हम फटाफट दूसरा पराठा बेल लेंगे और उसे भी हमें बीच-बीच में पलटाते रहना है जो हमने सिकने रखा है उसे। अगर आप एक ही साथ सारे पराठे बेल लेंगे तो सभी पराठे टूटने लगेंगे। तो एक एक पराठा बेलते बेलते तुरंत हमें उसे सेक लेना है। ये जो साइड पे क्रैक्स आई है उसे हम ठीक कर लेंगे और साइड से हमें फिर से थोड़ी सी बेलन चला लेनी है। तो इसे भी हम सेकने के लिए तवे पर डाल देंगे। तो इस पराठे को भी हम स्लो फ्लेम पे शुरू में सेकेंगे। जब एक तरफ से ये हो जाए तो दूसरी तरफ पलटा के मीडियम फ्लेम पे हमें इसे सेकना है और दूसरी तरफ से भी जब इस तरह के ब्राउन स्पॉट आ जाए तब हम इस पे तेल डालेंगे। थोड़ा तेल हमें साइड पे डालना है और थोड़ा बीच में डाल के दोनों तरफ पलटाते हुए मीडियम फ्लेम पे सेक लेंगे। शुरू में हम एकदम धीमे आंच पे सेकेंगे और बाद में एक बार जब हम इसे पलटा दें तो हम इसे मीडियम फ्लेम पे सेकेंगे। ये हमारा राजगिरे का पराठा बनके तैयार है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी के सारे पराठे हमें सेम इसी तरह से रेडी कर लेने हैं। फ्रेंड्स, आप भी इस शिवरात्रि पे इस फराली पराठे को ज़रूर से सब्ज़ी के साथ ट्राई कीजिएगा। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी दबाएं ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.